अगर प्लांट्स को पानी देते वक्त रखा इन बातों का ख्याल तो प्लांट्स रहेंगे हरदम बरकरार। Hello friends, welcome to all. आज का मेरा video है कि आप अपने प्लांट्स को किस तरह से पानी दें। देखिए, पानी देने का एक तरीका होता है, अगर आपने उसे समझ लिया, उसे जान लिया, तो फिर आपके प्लांट्स कभी भी ख़राब नहीं होंगे। तो मोस्टली हमारे प्लांट्स पानी की वजह से ख़राब होते हैं, या तो ओवर watering की वजह से या लेस watering की वजह से। तो आप प्लांट्स में जब भी पानी दें, कुछ बातों का ध्यान रखें। एक तो प्लांट्स का नेचर पहचानें, प्लांट्स को कितने पानी की आवश्यकता है इस बात का हमें पता होना चाहिए, क्योंकि हर प्लांट्स के पानी की रिक्वायरमेंट अलग-अलग होती है। कुछ प्लांट्स को कम पानी की आवश्यकता होती है तो कुछ को ज़्यादा पानी की आवश्यकता होती है। तो आप ये नहीं कि लाइन से आपके प्लांट्स लगे हैं और आपने सभी को एक जैसा पानी दे देना है। अगर ऐसा करेंगे तो निश्चित रूप से प्लांट्स ख़राब हो जाएंगे। तो सबको उसकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से पानी दें। नंबर टू, किस तरह की मिट्टी में आपने plant को लगाया है यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने plant को sandy soil में लगाया है तो फिर उसमें ज़्यादा पानी की आवश्यकता होती है, क्योंकि sandy soil में पानी जल्दी जल्दी ड्रेन आउट हो जाता है, जल्दी जल्दी सूख जाता है, तो उस कंडीशन में ज़्यादा पानी दें। अगर आपने plant को क्ले soil में लगाया है, यानी उसे चिकनी मिट्टी में लगाया है, तो फिर आप उसमें कम पानी दें, क्योंकि चिकनी मिट्टी बहुत ज़्यादा टाइम तक पानी को होल्ड करके रखती है, तो उस कंडीशन में अगर ज़्यादा पानी देंगे तो प्लांट्स ख़राब हो सकता है। नंबर थ्री है कि आपने प्लांट्स को किस जगह पर रखा है, यह भी बहुत ध्यान देने वाली बात है। अगर इंडोर रखा है या शेड में रखा है तो प्लांट्स को फिर कम पानी की आवश्यकता होती है, क्योंकि पानी जल्दी जल्दी एवापोरेट नहीं होता है। और अगर आपने प्लांट्स को खुले में रखा है तो फिर उसमें पानी की ज़्यादा आवश्यकता होती है, क्योंकि सूरज की उपस्थिति में पानी जल्दी जल्दी एवापोरेट हो जाता है, तो उस कंडीशन में आप पौधे में ज़्यादा पानी दें। इसके अलावा season का भी ध्यान रखें कि किस तरह का season है। सर्दी गर्मी दोनों season में अलग-अलग रिक्वायरमेंट है। सर्दियों में बहुत ही कम पानी की आवश्यकता होती है पौधों की, क्योंकि उस टाइम अधिकांश पौधे अपने डोरमेंसी पीरियड में चले जाते हैं और जो गर्मियाँ होती हैं उस टाइम पानी की रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है। इसके साथ ही बारिशों में भी बहुत कम पानी की आवश्यकता होती है, क्योंकि बारिशों में भी वातावरण में नमी रहती है, तो उस टाइम अगर आपने ज़्यादा पानी दे दिया तो पौधे में फंगस लग सकती है और इससे भी पौधा ख़राब हो सकता है। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान दें। इसके साथ ही आपने पौधे को किस तरह के pot में लगाया है इस बात का भी ध्यान रखें। अगर आपने पौधे को प्लास्टिक pot में लगाया है तो फिर उसमें कम पानी दें, क्योंकि प्लास्टिक pot में बहुत जल्दी पानी सूखता नहीं है, अंदर पानी रहता है नीचे तक, तो उसमें फिर पानी जल्दी से ड्रेन आउट भी नहीं हो पाता है, क्योंकि जल्दी सूखता नहीं है, रोम छिद्र नहीं होते हैं, और इसके बजाय अगर आपने उसको मिट्टी के pot में लगाया है तो फिर उसमें पानी की ज़्यादा आवश्यकता होती है, क्योंकि मिट्टी में छोटे छोटे से रोम छिद्र होते हैं जिससे पानी जल्दी जल्दी एवापोरेट भी होता है और साथ में उसमें हवा का सर्कुलेशन भी होता है। तो मिट्टी के pot में पानी जल्दी सूख जाता है, इस बात का ध्यान रखें। तो मिट्टी के pot में आप ज़्यादा पानी दें और प्लास्टिक के pot में आप कम पानी दें। इन बातों का ध्यान रख के आप ओवर watering से बच सकते हैं। इसके साथ ही कई बार हमारे लेस watering की वजह से भी प्लांट्स ख़राब हो जाते हैं। तो आप प्लांट्स में जब भी पानी दें तो ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा कम पानी भी ना दें। कई बार हम क्या करते हैं कि ऊपर ऊपर पत्तों पे पानी दे देते हैं, पत्तों को वॉश कर देते हैं और सरफेस एरिया के ऊपर इतना पानी देते हैं कि खाली सरफेस एरिया ही गीला हो पाता है, नीचे जड़ों तक पानी नहीं पहुंचता है। लगातार ऐसा करने से जड़ें धीरे धीरे सूखना स्टार्ट हो जाती हैं और एक बार अगर जड़ें सूख गई तो फिर पूरा plant सूख जाता है, क्योंकि जड़ें हैं वो एक तरह से पंप होती हैं, पूरे plant के लिए पोषण का काम करती हैं। सारा plant अपना पोषण जड़ों से ही लेता है, खाद, पानी, सारे न्यूट्रिएंट्स जड़ों की सहायता से ही और तने से होते हुए पूरे plant को मिलते हैं। तो इस तरह से जड़ें डेवलप भी नहीं हो पाती हैं कम पानी की वजह से और उन्हें पोषण भी नहीं मिल पाता है। तो पानी ऐसे दें कि जड़ों तक भी पानी पहुँचे। आप जब भी पानी दें इस बात का ध्यान रखें कि मिट्टी को चेक करके पानी दें। जब मिट्टी Dry फील हो तब पानी दें, यानी जब आप ऊपर का सरफेस एरिया Dry फील करें और नीचे दो तीन इंच तक मिट्टी सूखी हो तब आप इसमें पानी दें। इस तरह से जब आप उसमें पानी देंगे तो पूरा जड़ों तक पानी पहुंचेगा और अच्छे से पानी दें। इतना पानी दें कि ड्रेनेज होल से पानी निकलने लग जाए, तो इसका मतलब जड़ों तक पानी पहुंच गया है। फिर नेक्स्ट पानी आपने तब देना है जब फिर मिट्टी आपको Dry लगे, यानी यह नहीं कि आपने एक दिन पानी दे दिया और फिर नेक्स्ट दिन इस तरह से पानी दिया। तो इस तरह से पानी देने से भी पौधों के लिए ख़राब हो जाते हैं पौधे, पौधों के लिए ठीक नहीं है। तो आप हमेशा मिट्टी के सूखने पर ही पानी दें और पूरा पानी दें, उसकी जड़ों को अच्छी तरह पानी मिले इस तरह से पानी दें, क्योंकि जड़ें डेवलप होंगी तभी पूरा plant भी डेवलप होगा। I hope friends आपको मेरा ये video अच्छा लगा हो। अगर मेरा video अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक करिए और अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो कर लीजिए, ताकि मेरे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तब तक मेरे नेक्स्ट video तक अपना और अपने पौधों का ख्याल रखिए। Happy gardening, thank you.